Plan के बारे में। Body Plan, Body Plan क्या होते हैं बच्चों, इसके Body Plan को आप बात करेंगे। एक होते हैं सेल्यूलर और एग्रीगेशन, तीन पार्ट्स में बात करेंगे इसके, ठीक है। क्या क्या होंगे, एक होंगे cellular aggregation, cellular aggregation, cellular aggregation, एक होंगे blind sac body plan, blind sac body plan, एक होंगे tube within tube body plan. क्या होंगे, tube within tube body plan. Okay, ये हो गए आपके Body Plan के पार्ट। ओके, सेल्यूलर एग्रीगेशन की बात करें बच्चों तो इसमें हम लोग क्या नोट करेंगे, सेल्यूलर ऑर्गेन और एग्रीगेशन की बात करें तो इसके पास सिर्फ सेल, सेल के ही एग्रीगेशन होते हैं, सेल के ही जमाव होते हैं। Only diffused, only diffused, only diffused cells are, only diffused cells are, only diffuse cells are present, present in the body, in the, in the body, only, only diffuse cells are present in the body. अगर बात करें सेल्यूलर सेल्यूलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन किस ऑर्गेनिज्म में दिख में आया था, किस फाइलम में था बच्चों, तो वो फाइलम क्या था, फाइलम पोरीफेरा था, फाइलम पोरीफेरा। इसी को बच्चों हम लोग क्या कहते हैं, स्पॉन्ज कहते हैं। ओके, हम लोग बात करेंगे, सब स्पॉन्जेस कहते हैं, सबके बारे में, सब फाइलम के बारे में एक एक लेक्चर लेके हम लोग डिस्कस करेंगे, तो don't worry, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेने हैं। नेक्स्ट आप बात करने वाले हैं ब्लाइंड सेक Body Plan की। तो ब्लाइंड सेक Body Plan में सिंगल ओपनिंग होते हैं, सिंगल ओपनिंग होते हैं जो कि एक ही पार्ट से हर एक चीज होते हैं। माउथ, माउथ से ही यानी आपका क्या, serving as mouth and anus. Mouth से यानी खाना भी एक ही से खाना है और उसी से ही निकालना है। सिंगल ओपनिंग होते हैं। क्या होते हैं ब्लाइंड सेक Body Plan में, सिंगल ओपनिंग होते हैं, सिंगल ओपनिंग होते हैं, serving as, serving as mouth and anus, mouth and anus. Okay, इसके एग्जाम्पल की बात करें बच्चों तो इसके एग्जाम्पल क्या होंगे body blind sac body plan की, तो दो ऐसे फाइलम हैं जो हमेशा साथ होते हैं, वो कौन से हैं, एक हो गए सिलेंटेरेटा, सिलेंटेरेटा, एक क्या होते हैं टीनोफोरा, टीनोफोरा, और इसमें एक और ऐड हो जाते हैं, वो बच्चों क्या है, प्लेटीहेलमिन्थेस, प्लेटीहेलमिन्थेस।
प्लेटी हेलमिन्थेस होते हैं। अब बात करते हैं बच्चों tube within tube body plan, tube within tube body plan. इसके पास क्या होते हैं, टू सेपरेट ओपनिंग होते हैं। क्या होते हैं, टू सेपरेट ओपनिंग होते हैं, टू सेपरेट ओपनिंग होते हैं। Acting as mouth, acting opening होते हैं, one acting as mouth, mouth and other and other is anus. Okay, दो पार्ट होते हैं, एक माउथ होते हैं और एक एनस होते हैं। अब बात करेंगे बच्चों इसके इंपॉर्टेंट क्या होते हैं, एग्जाम्पल याद करना, इसके एग्जाम्पल को याद करना है। तो एग्जाम्पल क्या होता है बच्चों, एस के हेलमिन्थेस, एस के हेलमिन्थेस से लेके कॉर्डेटा तक। ओके, कॉर्डेटा तक ये हो गए आपके Body Plan. ये क्या हो गए आपके Body Plan. अब थोड़ा क्या करेंगे, Body Plan को भी डिस्कस में हम लोग थोड़ा बात करेंगे। Body Plan में भी क्या होते हैं, प्रोटोस्टोम होते हैं और ड्यूटेरोस्टोम होते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। ओके, आई होप ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। ओके, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। यहाँ से हमने स्टार्ट किया था बेसिक फीचर से लेके अभी तक हम लोगों ने Body Plan तक देखा। अब बात करते हैं tube within tube body plan की। Tube within tube body plan की, तो ये जो होते हैं दो पार्ट्स में इसको कैटेगराइज कर लेते हैं हम लोग। एक एक हो जाएंगे आपके प्रोटोस्टोम और एक आपके हो जाएंगे ड्यूटेरोस्टोम। क्या क्या है, एक प्रोटोस्टोम, एक क्या हो जाएंगे ड्यूटेरो ड्यूटेरोस्टोम। ओके, ड्यूटेरोस्टोम। बस अब वर्ड का खेल है बच्चों, वर्ड को समझ जाने हैं। प्रोटो मतलब क्या होंगे और स्टोम मतलब क्या होते हैं। प्रोटो मतलब क्या होंगे और स्टोम मतलब क्या होंगे। प्रोटो मतलब होता है बच्चों फर्स्ट, प्रोटो मतलब क्या हो जाएगा फर्स्ट। स्टोम मतलब होता है माउथ, स्टोम मतलब क्या होगा माउथ। ड्यूटेरो का मतलब क्या होता है बच्चों, ड्यूटेरो मतलब हो जाएगा, ड्यूटेरो मतलब हो जाएगा सेकेंड, ड्यूटेरो मतलब क्या हो जाएगा सेकेंड। और स्टोम मतलब क्या हो जाएगा माउथ। मीन्स क्या हुआ बच्चों, mouth, M O U T H, mouth. Okay, अब इसको समझने हैं। ओके, माउथ, प्रोटोस्टोम का मतलब पहले जो क्या होते हैं वो माउथ होते हैं। सेकेंड ड्यूटेरोस्टोम का मतलब होता है सेकेंड में माउथ होते हैं, फर्स्ट में एनस होते हैं। प्रोटोस्टोम में first mouth, second anus, deutero में first anus second mouth. Okay, तो अब इसकी एग्जांपल की बात करें बच्चों, चलिए आप लोग जानते होंगे ब्लास्टोमियर होते हैं, ब्लास्टोपोर होते हैं, मोर्यूला होते हैं, जो कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन में हम लोग बच्चों पढ़ेंगे, तो ज़्यादा भी उसके लिए टेंशन नहीं लेने हैं। क्या करते हैं हम इसमें, हम कुछ पॉइंट नोट कर लेते हैं। क्या है, blastopores, blasto blasto blastopores forms the forms the mouth first, mouth first. अब बात करते हैं ड्यूटोरो ड्यूटेरोस्टोम की, तो ब्लास्टोपोर्स फॉर्म्स, क्या नोट करेंगे इसमें, blastopores forms forms the anus first, the anus first. Okay, अब हमें याद करने हैं इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल। याद करने हैं क्या एग्जाम्पल, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, दोनों के एग्जाम्पल को याद करना। एग्जाम्पल की बात करें बच्चों, प्रोटोस्टोम के एग्जाम्पल होते हैं एसके हेलमिन्थेस से लेके, एसके हेलमिन्थेस से लेके टू दी मोलस्का, कहाँ तक, मोलस्का तक। जबकि ड्यूटेरोस्टोम की बात करें इकाइनोडर्मेटा से लेके, इकाइनोडर्माटा से लेके, इकाइनोडर्माटा से लेके कहाँ तक बच्चों, कॉर्डेटा तक, कॉर्डेटा तक। तो ये हो गए इसके important part, tube within tube के प्रोटोस्टोम और ड्यूटेरोस्टोम।